हाय गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा top five badminton racket under fifteen hundred rupees and ये सारे रैकेट के साथ हमने खेला है। इनमें से जो बेस्ट है उसके हिसाब से उसको रैंकिंग दी है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको दो चीज बताना चाहूंगा। सबसे पहली चीज, जो आप रैकेट ले रहे हैं उसका आप मटेरियल देखिए, वो एल्यूमिनियम का तो नहीं है, क्योंकि अब अंडर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज के अंदर आपको कार्बन ग्रेफाइट, कार्बन फाइबर के देखने को मिल जाते हैं रैकेट, तो एल्यूमिनियम का ना ले तो बहुत अच्छा होगा। एंड दूसरी चीज, ये सारे रैकेट का maximum string tension thirty thirty two L B S के अराउंड है, तो अगर आप हाई टेंशन लगाते हो और रैकेट थोड़ा सा भी क्लैश होता है तो टूटने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। साथ ही साथ अगर आप शटल को बार बार इसके फ्रेम में भी हिट करते हो तो भी रैकेट के टूटने के चांसेस काफी ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो आप कोशिश करें twenty five twenty six L B S से ज्यादा ना ही लगाए तो बेटर होगा ये, क्योंकि लोअर मिड रेंज का रैकेट है and twenty five twenty six L B S भी काफी अच्छा रहता है। तो गाइस, जो हमारे पांचवें नंबर का badminton racket है वो हमें तांसो कंपनी की तरफ से देखने को मिलता है, जिसका मॉडल नेम है कताना वन पॉइंट ओ। एंड मैं इसके आपको स्पेसिफिकेशन के बारे में बता देता हूँ। तो हेडशिप से स्टार्ट करते हैं तो हमें आइसोमेट्रिक देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हो, जो प्रोवाइड करता है bigger sweet spot. String tension की बात करते हो आप इसमें maximum thirty two L B S तक लगा सकते हो। टी जॉइंट की बात करते हो हमें single piece T joint badminton racket देखने को मिल जाता है। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करते हो हमें फ्लेक्सिबल देखने को मिल जाएगा। Grip size G four and overall weight of the racket is eighty four gram. तो जब आप इसमें स्ट्रिंग एंड ग्रिप ऐड करते हैं तो आपको नाइंटी फोर ग्राम के अराउंड देखने को मिल जाता है। तो जब हम रैकेट के वेट की बात करते हैं ना, तो ये विदाउट स्ट्रिंग होता है एंड जो मैं ऊपर से ग्रिप लगाया उसके बिना होता है। तो ये दोनों को ऐड करने के बाद टेन ग्राम और ऐड हो जाता है। तो एटी फोर ग्राम का रैकेट है plus ten gram ninety four gram. Finally इस रैकेट के प्राइस की बात कर ले तो ये आपको ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज के अराउंड देखने को मिल जाएगा। जब मैं लिया था तब की बात कर रहा हूँ, अभी थोड़ा सा हायर सौ दो सौ आपको ज्यादा मिल सकता है। तो सौ दो सौ में अगर आप जा रहे हो और ज्यादा अच्छे में तो हम और आने वाले रैकेट के बारे में बात करेंगे। बाकी अगर ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज का बजट है और ये ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज में मिल गया तो बहुत ही अच्छी बात है। कलर की बात करें तो ये आपको तीन कलर में देखने को मिल जाएगा एंड जैसे जैसे कलर चेंज होते हैं उसके बैलेंस पॉइंट भी चेंज होते हैं, जो कि अच्छी बात है। हमें फिर वेराइटी टाइप के बैलेंस पॉइंट देखने को मिल जाते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो पर्पल वाला है, इसका जो बैलेंस पॉइंट है थ्री हंड्रेड फिफ्टीन, जो कि एक्स्ट्रा हेड हैवी है। उसके बाद आता है रेड वाला three zero five M M, जो कि थोड़ा सा कम है इससे हेड हैवी एंड उसके बाद आता है ब्लू वाला जो कि two ninety five M M है, जो कि इवन बैलेंस badminton racket है। तो आप अपने गेम स्टाइल के हिसाब से वैसे वाला बैलेंस पॉइंट ले सकते हो। जब हम इस रैकेट के साथ खेल रहे थे तो मुझे कोई भी दिक्कत देखने को नहीं मिली, ना वाइब्रेशन था रैकेट में, बहुत ही अच्छा इसका हैंडलिंग था और खेलने में भी काफी ठीक लग रहा था। तो बारह सौ रुपए के हिसाब से बहुत ही अच्छा रैकेट हमें देखने को मिल जाएगा। तो गाइस, जो हमारे चौथे नंबर का badminton racket है वो हमें यंग कंपनी की तरफ से देखने को मिलता है, जिसका मॉडल नेम है फ्यूरी इलेवन। स्पेसिफिकेशन की बात कर ले तो जो मटेरियल यूज हुआ इस रैकेट को बनाने के लिए वो है twenty four ton high modulus graphite. Headshape की बात करें तो हमें आइसोमेट्रिक हेडशेप देखने को मिलता है, जैसे कि आप देख सकते हो। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें मैक्सिमम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हो, लेकिन जैसे कि मैं बताया हूँ twenty five twenty six L B S से ज्यादा ना लगाए तो बेटर होगा। बैलेंस पॉइंट की बात करें तो आपको two eighty five M M देखने को मिलता है, जो कि डिटरमाइन करता है headlight badminton racket.
हेडलाइट माने ये होता है इस रैकेट का मैक्सिमम वेट इसके हैंडल पे शिफ्ट है। बाकी शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करते हैं, हमें मीडियम फ्लेक्सिबल देखने को मिलता है। T joint single piece T joint है जैसे कि आप देख सकते हो। एंड ग्रिप साइज की बात करें तो हमें जी वन देखने को मिलता है। वहीं हम यूनेक्स से कंपेयर करेंगे तो ये जी सिक्स एक्चुअली में इसका ग्रिप साइज है। तो ये यंग का जो ग्रिप साइज रहता है वो एकदम अपोजिट रहता है यूनेक्स के। ओवरऑल इस रैकेट की वेट की बात करें तो आपको सतहत्तर ग्राम के अराउंड देखने को मिल जाएगा। वैसे जब आप इसमें स्ट्रिंग एंड ग्रिप ऐड कर दोगे तो आपको सत्तासी ग्राम के अराउंड देखने को मिल जाएगा। शाफ्ट डायमीटर की बात करें तो seven point zero M M देखने को मिल जाता है। फाइनली इस रैकेट के प्राइस की बात कर ले तो जब मैं इस रैकेट को लिया था तो ये मुझे fourteen hundred ninety nine rupees में देखने को मिल गया, लेकिन अभी सौ रुपये इसका बढ़ गया तो ये fifteen hundred ninety nine rupees में देखने को मिल जाएगा। जब हम इस रैकेट के साथ खेल रहे थे तो इस रैकेट का जो स्विंग स्पीड है वो हमें काफी ज्यादा स्मूथ देखने को मिला, वो चाहे पैरेलल हो गए, ड्राइव हो गए, साथ साथ जो इस रैकेट का डिफेंस है वो भी काफी तगड़ा है। बाकी पावर की बात करें तो जैसे कि मैं आपको बताया ये एक हेडलाइट टाइप का badminton racket है तो आपको एक्स्ट्रा पावर लगाना पड़ेगा अपने तरफ से short like smashes and clear toss के लिए। तो ये दोनों ही प्लेयर के लिए सूटेबल है, सिंगल्स के लिए as well as doubles. And doubles में अगर आप most of the time front of the court खेलते हो तो काफी अच्छा रहेगा। तो गाइस आज का हमारा जो तीसरे नंबर का badminton racket है वो हमें हंड्रेड ब्रांड की तरफ से देखने को मिलता है। इसका मॉडल नेम है वाइपर नाइन हंड्रेड अटैक। स्पेसिफिकेशन की बात कर ले तो हेड शेप हमें आइसोमेट्रिक देखने को मिलता है जैसे कि आप देख सकते हो। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें maximum thirty two L B S तक लगा सकते हो। बैलेंस पॉइंट की बात करें तो two ninety eight M M देखने को मिलता है जो कि डिटरमाइन करता है हेड हैवी। जो मटेरियल यूज हुआ इस रैकेट को बनाने के लिए वो है कार्बन फाइबर। टी जॉइंट की बात करते हैं हमें सिंगल पीस टी जॉइंट देखने को मिल जाएगा। Shaft flexibility is flexible and बाकी ग्रिप साइज की बात करें तो जी सिक्स देखने को मिल जाएगा। Overall weight of the racket is seventy nine gram and जब आप इसमें स्ट्रिंग एंड ग्रिप लगाते हो जो कि ऑब्वियसली आप लगाओगे तो नाइंटी ग्राम के अराउंड ये रैकेट देखने को मिल जाएगा। फाइनली इस रैकेट के प्राइस की बात करें तो फोर्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज में देखने को मिल जाता है अमेजॉन में। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर ले सकते हैं। एंड एक चीज और, इस रैकेट का शाफ्ट डायमीटर वो हमें वेपर शाफ्ट देखने को मिलता है जिसका diameter seven point zero M M. तो जैसे कि मैं बताया इसका जो बैलेंस पॉइंट आपको two ninety eight M M देखने को मिलता है। वैसे रैकेट के यहाँ हेड हैवी लिखा है। बेसिकली जब हम इस रैकेट के साथ खेल रहे थे तो मुझे इवन बैलेंस से थोड़ा सा ज्यादा एंड हेड हैवी से थोड़ा कम के बीच में इसका बैलेंस पॉइंट देखने को मिला। बाकी खेलने में कोई दिक्कत नहीं आया, पावर भी अच्छा है, अलॉन्ग विद that defence भी इस रैकेट का काफी सही है। तो ये एक ऑलराउंड टाइप के बैडमिंटन प्लेयर के लिए काफी अच्छा रहेगा। तो गाइस जो हमारे दूसरे नंबर का badminton racket है वो भी हमें हंड्रेड ब्रांड की तरफ से देखने को मिलता है जिसका मॉडल नेम है रॉक अट्ठासी। स्पेसिफिकेशन की बात कर ले तो जो मटेरियल यूज हुआ इस रैकेट को बनाने के लिए वो है कार्बन फाइबर। हेडशेप की बात करें तो हमें आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाता है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें maximum thirty two L B S तक लगा सकते हो। बैलेंस पॉइंट हमें थ्री हंड्रेड एम एम देखने को मिल जाएगा जो कि डिटरमाइन करता है हेड हैवी। टी जॉइंट की बात करें तो हमें सिंगल पीस टी जॉइंट देखने को मिल जाएगा। Shaft flexibility is flexible and shaft diameter की बात करें तो seven point zero M M देखने को मिल जाता है। Grip size G six and overall weight of the racket is eighty gram के अराउंड देखने को मिल जाएगा विदाउट स्ट्रिंग एंड ग्रिप। ये दोनों को ऐड करने के बाद नाइंटी ग्राम के अराउंड ये रैकेट देखने को मिल जाएगा। फाइनली इस रैकेट के प्राइस की बात करें तो आपको थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज के अराउंड देखने को मिल जाएगा।
मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इस रैकेट की खासियत की बात करूँ तो मेरे को इसका फ्रेम लगता है थोड़ा सा हमें पतला देखने को मिलता है कंपेयर टू दूसरे रैकेट से, जिसके कारण इस रैकेट का जो स्विंग स्पीड है मुझे काफी अच्छा लगा। साथ साथ जो पावर है और जो डिफेंसिव है उसमें भी कोई दिक्कत देखने को नहीं मिला। लुक वाइज की बात करूँ तो ये आपको छह डिफरेंट कलर में देखने को मिल जाएगा। तो ये वाइपर जो है fourteen hundred and fifty rupees का देखने को मिल जाता है एंड ये वाला थर्टीन हंड्रेड एंड फिफ्टी माने सौ रुपये कम है, लेकिन हमने इसको सेकंड पोजीशन में रखा है। मेरे को थोड़ा सा ये मच बेटर लगा वाइपर से, लाइक I think मुझे मेरे गेम स्टाइल के हिसाब से ये काफी ज्यादा सूट कर रहा था, मे भी ऐसा हो सकता है। तो ये डिपेंड करता है प्लेयर टू प्लेयर कि आप किसमें कंफर्टेबल फील करते हो। तो गाइस हमने अपने चैनल में रॉक अठासी का एक डिटेल वीडियो भी बनाया है, अगर आप देखना चाहते हो मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो गाइस जो हमारे पहले नंबर का badminton racket है वो हमें तांसो कंपनी की तरफ से देखने को मिलता है, जिसका मॉडल नेम है अराशी वन पॉइंट ओ। स्पेसिफिकेशन की बात कर ले तो जो मटेरियल यूज हुआ इस रैकेट को बनाने के लिए वो है full modulus high carbon graphite. Head shape की बात करें तो आइसोमेट्रिक देखने को मिल जाता है। स्ट्रिंग टेंशन आप इसमें एकदम थर्टी एल बी एस तक लगा सकते हो। टी जॉइंट की बात करते हो हमें सिंगल पीस टी जॉइंट देखने को मिल जाएगा। शाफ्ट फ्लेक्सिबिलिटी की बात करते हो हमें मीडियम फ्लेक्सिबल देखने को मिल जाता है। Grip size G four and overall weight of the racket is seventy nine gram. वैसे जब आप इसमें स्ट्रिंग एंड ग्रिप ऐड करते हो, जो कि ऑब्वियसली आप करेंगे, तो आपको ये नाइंटी ग्राम के अराउंड रैकेट देखने को मिल जाता है। फाइनली इस रैकेट के प्राइस की बात करें तो fourteen hundred and ninety nine rupees में देखने को मिल जाएगा। इसमें आपको तीन कलर देखने को मिल जाता है। पहला है ये ऑरेंज वाला जिसके बारे में हम बात कर चुके हैं, दूसरा है ये ग्रीन वाला एंड तीसरा है नेवी ब्लू वाला। सो जैसे जैसे कलर चेंज हो रहे हैं उसके हिसाब से इसके बैलेंस पॉइंट भी चेंज होते हैं। तो ग्रीन वाले की बात करें तो हमें two ninety five M M देखने को मिलता है, माने weight is equally distributed throughout the racket. ये एक इवन बैलेंस badminton racket है। उसके बाद आता है हमारा ऑरेंज वाला जिसका जो बैलेंस पॉइंट है हमें three zero five M M देखने को मिलता है, जो कि डिटरमाइन करता है हेड हैवी। एंड उसके बाद आता है हमारा ये नेवी ब्लू वाला जिसका balance point three hundred and fifteen M M है, जो कि एक्स्ट्रा हेड हैवी है। तो ये तीनों में से बेस्ट आपके लिए कौन सा रहेगा? सबसे पहले ग्रीन वाले की बात करें तो इसका जो स्विंग स्पीड है काफी स्मूथ है, काफी क्विक देखने को मिलेगा, वो चाहे ड्राइव हो गए, पैरेलल हो गए, एंड डिफेंसिव प्लेयर के लिए भी काफी सही है ये रैकेट। बाकी ऑरेंज वाले की बात करें तो काफी अच्छा रैकेट में पावर भी देखने को मिल जाता है, हेड हैवी रैकेट है तो powerful shot like smashes and clear toss में कोई दिक्कत नहीं होगा। बाकी ये नेवी ब्लू की बात करें तो आपको इसमें एक्स्ट्रा हेड हैवी देखने को मिलता है, तो अगर आपके बॉडी में अच्छी स्ट्रेंथ है अलॉन्ग विद that अच्छी टेक्निक है तो डेफिनेटली मैं तभी जाइए, तो ये रैकेट आपको थोड़ा सा हैवी देखने को मिल जाएगा। ऑल्दो तीनों के वेट सेम है लेकिन बैलेंस पॉइंट के कारण ये थोड़ा सा हैवी लग सकता है। बाकी हमने एक डिटेल वीडियो भी बनाया अराशी वन पॉइंट ओ का, मैं लिंक नीचे इसका भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके देख सकते हो। तो क्यों हमने ये जो तांसो का badminton racket है अराशी वन पॉइंट ओ को नंबर वन पे रखा है, इसका बेसिकली दो रीजन है। सबसे पहले इसका जो बैलेंस पॉइंट हमें वेराइटी टाइप का बैलेंस पॉइंट देखने को मिल जाता है, इसके कारण क्या होता है कि प्लेयर अपने गेम स्टाइल के हिसाब से इसमें से रैकेट चूज कर सकता है। दूसरा चीज जो इसका बिल्ड क्वालिटी है वो काफी ज्यादा तगड़ा होने के कारण इस रैकेट को हमने नंबर वन पे रखा है। तो गाइस इसके अलावा हमने और भी रैकेट मंगाए थे, जैसे यूनेक्स का नैनोरे सेवन थाउजेंड I and ये थ्रैक्स का mega power extreme thirty five. तो ये दोनों racket not up to the mark है कंपेयर टू ये सारे रैकेट से, इसलिए हमने इसको टॉप फाइव में कंसिडर नहीं किया है। बाकी जो ये नैनो सेवन थाउजेंड आई है यूनेक्स का one of the most popular racket है इस प्राइस रेंज में, लेकिन ये एल्यूमिनियम का है एंड थोड़ा सा हैवी है कंपेयर टू ये सारे रैकेट से, तो हमने इसे टॉप फाइव में नहीं रखा है अंडर फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ में। बाकी ये पहले के टाइम में बहुत अच्छा रैकेट है, लेकिन अभी इससे भी बहुत अच्छे ये सारे रैकेट है। जाते जाते रैकेट के कवर की भी बात कर लेते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये हमारे पास जो Young Fury eleven badminton racket है ये उसका कवर है। कुशनिंग की बात करूँ तो ठीक हमें उतना कुछ खास देखने को नहीं मिलता एंड कवर भी काफ़ी बेसिक सा देखने को मिल जाता है। उसके बाद जो हमारा हंड्रेड का जो दो रैकेट है, Viper nine hundred and Rock eighty eight, ये दोनों का ही सेम आपको कवर देखने को मिल जाता है। कवर की क्वालिटी ऑब्वियसली काफ़ी बढ़िया है एंड इसका जो डिजाइनिंग भी है मुझे काफी बढ़िया लगा है। कुशन की बात करें तो कुशन भी काफी अच्छा है, अंदर की तरफ काफी थिक देखने को मिलता है, जिससे हमारा रैकेट रहेगा सेफ। तो ये हमारा हंड्रेड का कवर। उसके बाद जो मैं आपको तांसो का दो रैकेट बताया वो Katana one point O and Arashi one point O, तो दोनों का कवर आपको सेम देखने को मिल जाता है जैसे कि आप देख सकते हो। एंड कवर की क्वालिटी की भी बात करूँ तो काफी अच्छी क्वालिटी है एंड कुशनिंग भी काफी थिक हमें देखने को मिल जाती है। तो कवर में भी मैं रैंकिंग कर दूँ तो तांसो का ऑब्वियसली वन में रहेगा, हंड्रेड का टू पे रहेगा एंड जो यंग है वो थर्ड पे रहेगा। ऑब्वियसली हंड्रेड के जो दो रैकेट है, तांसो के दो रैकेट है एंड यंग का एक रैकेट है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको काफी अच्छी लगी होगी एंड काफी मेहनत लगी इस वीडियो को बनाने के लिए। एंड पर्सनली मैंने ये सारे रैकेट को खरीदा है, खेल के देखा है उनमें से कौन सा बेस्ट है उसके हिसाब से रैंकिंग दिया है। एंड ग्रिप की भी बात करूँ तो सब में हमने नई ग्रिप लगा के फिर खेला है, तो लाइक थोड़ा सा कॉस्टली जरूर पड़ता है ऐसी टाइप की वीडियो को बनाने के लिए, लेकिन काफी सारे लोग सपोर्ट करते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, तो लाइक मेरा भी फर्ज बनता है कि बेस्ट क्वालिटी कॉन्टेंट आपको ला के दूँ। इसमें आपको तीन कलर देखने को मिल जाते हैं, पहला ये ऑरेंज वाला, दूसरा है ये ग्रीन वाला।
दस रुपए दस रुपए दस रुपए दस रुपए। अरे हाँ, दस रुपए।
So if you come with me, we'll stay up.